हेलो, Hindi Medium Academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और पिछली वीडियो में हमने क्लास 9 का अध्याय 5 ख़त्म कर लिया था और मुझे ये देख के काफ़ी अच्छा लगा कि जो ये अध्याय 5 था इस पर काफ़ी बच्चों का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, लाइक्स का रेशो काफ़ी अच्छा है, कमेंट्स भी आपने काफ़ी अच्छे किए हैं। तो यार वो चैप्टर आपको पसंद आया, समझ में आया, इसके लिए thanks. फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हो। और आप में से बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे चैप्टर 6 के लिए, है ना। बहुत से लोग बोल रहे थे सर जो चैप्टर नंबर 6 है वो समझ में नहीं आ रहा है, एग्जाम्स आने वाले हैं, उसको जल्दी शुरू करो। तो यार देखो, मैथ्स में टेंशन मत लो, मैथ्स के लिए मैं हूँ। मैथ्स में आपकी जो भी दिक्कतें हैं वो धीरे धीरे दूर हो जाएंगी, बस थोड़ा सा भरोसा रखो। ये चैप्टर जो है ना बहुत आसान चैप्टर है, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। मैं आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आपको लगेगा यार इसमें कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। वैसे तो किसी भी चैप्टर में दिक्कत नहीं लगेगी, बट आप थोड़ा सा भरोसा रखो, थोड़ा सा पेशेंस रखो एंड थोड़ा वेट करो, जल्दी जल्दी वीडियो आएंगी इसके ऊपर और जल्दी हम इस चैप्टर को ख़त्म भी कर लेंगे, ठीक है ना। और जब हम ये सारे चैप्टर्स ख़त्म कर चुके होंगे ना, तब मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी कराऊंगा, ठीक है। जो पिछले साल के पेपर हैं, क्वेश्चंस पेपर, वो भी सॉल्व कराऊंगा, ठीक है ना। हम सारी चीज़ करेंगे, आपको टेंशन नहीं लेनी मैथ्स में मेरे रहते हुए। तो यहाँ पर देखो, शुरू कर रहा हूँ मैं रेखाएं और कोण, यानी कि अध्याय 6। और इस वीडियो में हम इसका Introduction देखने वाले हैं, मतलब हम कुछ बेसिक बातों को, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को समझेंगे जो इस चैप्टर के क्वेश्चंस को करने के लिए ज़रूरी है। आप याद रखना, इस वीडियो में हम सिर्फ उतना ही पढ़ेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट जो प्रश्नावली 6.1 के लिए ज़रूरी है। जब इसके बाद अगली वीडियो आएगी उसमें हम 6.1 देखेंगे और उसके बाद जो 6.2 और 3 के लिए बेसिक कॉन्सेप्ट है तब मैं बनाऊंगा, यानी थर्ड वीडियो में। फिलहाल अभी 6.1 के लिए आपको जितना जानना चाहिए वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। साथ ही साथ हम एनसीईआरटी उदाहरण 1, 2 और 3 भी इसी वीडियो में करेंगे और अगली वीडियो में 6.1, ठीक। फिलहाल शुरू करते हैं। देखो, कुछ बेसिक बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए ये, उसके बाद हम ये सब चीज़ें देखेंगे, ठीक है ना, और उदाहरण भी यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो ये सब चीज़ें हम कवर करेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस रखो, सारी चीज़ें आराम से हो जाएंगी, है ना, टेंशन वाली कोई बात नहीं है। देखो, सबसे पहली बात हमें पढ़ना है बिंदु क्या होता है, आपको पता होना चाहिए। चैप्टर नंबर 5 में मैंने आपको बता दिया था कि बिंदु क्या होता है, ठीक है ना। इसका कोई भाग नहीं होता, कोई लंबाई कोई चौड़ाई नहीं होती, ठीक है। मैथ्स में बहुत बेसिक चीज़ है क्या, बिंदु। जैसे कि मैंने इस पेन के नोक से ऐसा एक डॉट बना दिया, इसको हम क्या बोलते हैं, बिंदु बोलते हैं। इसकी कोई भाग, इसका कोई भाग नहीं होता, लंबाई नहीं होती, चौड़ाई नहीं होती, ठीक है। बस आपको बिंदु भी पहचान में आना चाहिए, इस चैप्टर में परिभाषा नहीं पूछी जा रही, ठीक। ये देखो, ये क्या चीज़ है, ये रेखा है। रेखा की पहचान आपको पता होनी चाहिए कि दोनों तरफ तीर होगा, ठीक है। दोनों तरफ क्या होगा, इस तरह से ऐसे तीर बना होगा। तीर क्या बताता है, तीर बताता है कि रेखा दोनों तरफ ऐसे बढ़ाई जा सकती है, रेखा की कोई चौड़ाई नहीं होती, रेखा में सिर्फ लंबाई होती है। यहाँ पे तीर बताया है कि ये रेखा इस तरफ भी बढ़ती जाएगी, इस तरफ भी बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो मतलब ये कहाँ तक जाएगी, अनंत तक जाएगी, यानी हम नाप नहीं सकते कहाँ तक जा रही है। तो इसीलिए जो रेखा होती है उसकी लंबाई नहीं नापी जा सकती है, ठीक है। हम रेखा की लंबाई नहीं नाप सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये दोनों तरफ बढ़ रही है।
अगर मान लो एक तरफ से ऐसे अंत बिंदु हो और दूसरी तरफ ऐसे तीर बना हो, तो इसका मतलब है इसको हम बोलेंगे किरण। जो किरण है इसकी लंबाई को भी नहीं नापा जा सकता। क्यों नहीं नापा जा सकता? क्योंकि जिस तरफ ये तीर है ना, समझो इस तरफ ये अनंत तक बढ़ती जा रही है, तो जब ये अनंत तक जाएगी तो आप नापोगे कैसे, ठीक है ना। ये हल्की फुल्की बातें हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मेन बात अभी आगे चालू होगी, ठीक है। इसके बाद रेखा खंड है, जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है, रेखा का खंड यानी टुकड़ा, ठीक है। तो आप कोई रेखा का हिस्सा ले लेते हो जिसके दो अंत बिंदु होंगे, तो इसको हम बोलेंगे रेखा खंड। अब क्योंकि इसके अंत बिंदु है तो ये बढ़ नहीं रहा है, तो इसकी लंबाई आप नाप सकते हो, इसकी लंबाई फिक्स होती है, ठीक है। तो रेखा खंड की लंबाई नापी जा सकती है, किरण की लंबाई आप नहीं नाप सकते, रेखा की लंबाई भी आप नहीं नाप सकते, ठीक है। तो आपसे अगर कोई पूछे रेखा, किरण और रेखा खंड में किसकी लंबाई फिक्स होती है जो नापी जा सकती है, तो आप बोलोगे रेखा खंड की लंबाई फिक्स होती है, इसको हम नाप सकते हैं, ठीक। चलो ये तो आप देखो, इसके बाद हमें क्या समझना है, कोण क्या होता है, ठीक है। अब कोण क्या होता है इसको आप ऐसे समझो, मान लो आपके पास यहाँ पर एक किरण है, ठीक है, आपके पास क्या है, एक किरण है। अब इस किरण को आप कुछ घुमाते हो, मतलब ये यहाँ पे ऐसे थी, आपने घुमा के इसको आप ऊपर ले आए, यानी कि अब ये यहाँ पे आ चुकी है। शुरुआत में यहाँ पे थी, फिर ये ऐसे घूम गई इतना, ठीक है, और यहाँ पे आ गई है, ठीक है। तो ये कितना घूमी है इसी को हम बोल रहे हैं कोण, ठीक है। यानी कोण मेजरमेंट है, माप है कि किरण अपनी शुरुआत की स्थिति से फाइनल स्थिति में जो आई है कितना घूम गई है, कितना रोटेट हो गई है, ठीक है ना। इसी को हम क्या बोल रहे हैं, कोण बोल रहे हैं। अब कोण से रिलेटेड दो तीन बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। जैसे जैसे यहाँ पर ये जो आपको दिख रही है ये कोण की भुजा है, ठीक। ये जो आपको दिख रही है ये भी कोण की भुजा है, और जो ये बिंदु बी दिख रहा है ये कोण का शीर्ष है, ठीक है। तो यहाँ मैंने लिख दिया कि भाई जो ए बी है और जो बी सी है, ए बी और बी सी कोण की भुजाएं हैं दोनों, और बिंदु बी कोण का शीर्ष है। लेकिन यहाँ पर मेन बात ये नहीं है, मेन बात क्या है कि आपको कोण का नाम लिखने का तरीका पता होना चाहिए कि कोण का नाम कैसे लिखते हैं। बहुत बेसिक सी बात है, लेकिन बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होती, ठीक है ना, इसलिए बता रहा हूँ, और ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, पता होनी चाहिए। बात बहुत छोटी है लेकिन बहुत दिक्कत करती है अगर आपको ना पता हो। तो कोण का नाम कैसे लिखोगे आप, देखो, ठीक है, कोण का नाम लिखने का क्या तरीका है। कोण का नाम आपको क्या करना है, देखो, या तो आप देखो ये कोण का निशान है, ठीक है, या तो आप जिस शीर्ष पे कोण बना है, देखो कहाँ पे बना है, बिंदु बी पे, ठीक है ना, बिंदु बी पे ही तो ये कोण बना है, तो या तो आप सिर्फ बिंदु बी लिखो, ठीक है ना, अगर ये ऐसे है तो क्या लिखो, बी, यानी कोण बी बराबर, ठीक है, कोण बी बराबर, मान लो ये साठ डिग्री का कोण है, ठीक है, तो कोण बी बराबर साठ, या तो आप ऐसे लिखोगे या फिर ठीक है, या फिर इसका नाम लिखने के लिए आप क्या करोगे, कोण का निशान लगाओगे। अब जरा ध्यान से देखना, जहां पर कोण बन रहा है वो बीच में, यानी बी पे बना है बीच में, एक किनारे पे ए आ रहा है, एक पे सी आ रहा है, यानी कि ए से आप बी पे गए फिर सी पे निकले, ठीक है, यहाँ से गए थे यहाँ पे निकले, इनको मिलाओ वही कोण बनाना, तो ए बी सी, ठीक है, या तो आप इसका नाम लिख सकते हो ए बी सी बराबर साठ डिग्री, या फिर या फिर आप लिख सकते हो C B A, C B A बराबर साठ डिग्री। खास बात क्या है, जिस शीर्ष पे ये कोण है यानी बी, बी पे, वो बीच में होना चाहिए। वो कहाँ होना चाहिए, बीच में। चाहे आप ऐसे लिखोगे तब भी बी बीच में आ रहा है, किनारे पे ए और सी है, यहाँ पर भी बी बीच में आ रहा है, किनारे पे ए और सी है। इस बात का आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है। अब हम जब एक अक्षर से काम चल रहा था, है ना, एक अक्षर में कोण बी बराबर साठ बोल दिया, तो इतना तामझाम क्यों कर रहे हैं, ठीक है ना। इसका मैं आपको जवाब देता हूं। इसका हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब तक वो अकेला था तब तक तो ठीक है। अब मान लो अगर आपके पास स्थिति कुछ इस तरह से आ जाए कि भैया ये कुछ डिग्री है और ये कुछ डिग्री है, ठीक है ना, इसका नाम है यहाँ पर ए, यहाँ बी है, इस पॉइंट का नाम सी है, इस पॉइंट का नाम डी है। अब अगर मैं सिर्फ बी बोलूंगा, अब अगर मैं सिर्फ कोण बी बोलूंगा तो सामने वाला कंफ्यूज हो जाएगा, यार बी पे वो देखेगा, वो कहेगा बी पे तो ये कोण भी बन रहा है, है ना, और इसी बी पे ये कोण भी बन रहा है, और इसी बी पे अगर ये बड़ा वाला लूं तो ये भी एक कोण है। तब वो कंफ्यूज हो जाएगा कि बी से कहना क्या चाहते हो, है ना। इसीलिए अब हमें पूरा ही नाम लिखना पड़ेगा। अगर मैं पूरा नाम लिखता हूं तो वो कंफ्यूज नहीं होगा। कैसे, देखो जरा, अगर मेरे को ये वाला कोण बोलना है तो इस कोण का नाम मैं क्या लिखूंगा, बीच में तो बी आएगा, पक्की बात है, ठीक है। तो ये कोण के लिए ये भुजा और ये भुजा आ रही है, तो पूरा नाम क्या होगा इसका, ए बी सी, यानी कि ए बी सी। तो कोण ए बी सी का मतलब समझ जाएगा वो इस वाले की बात कर रहा हूं। इसी तरह से अगर मुझे इसका नाम लिखना है, ठीक है ना, तो वो क्या कहेगा कि भाई इसमें भी बीच में तो बी ही आएगा क्योंकि बी पे बना है, एक तरफ डी है, एक तरफ बी है, एक तरफ सी है, तो डी बी सी बोलो या सी बी डी बोलो, एक ही बात है, ठीक है ना। तो ऐसे में अगर वो बड़े वाले की बात करता हूं मैं, ठीक है, तो मतलब ए बी डी बोल दूंगा, क्या बोल दूंगा, ए बी डी। देखो अगर मैं पूरा पूरा नाम लिखता हूं तो यहाँ पे हर एक चीज क्लियर रहती है। जब मैं ए बी सी बोल रहा हूं, ध्यान से देखना, ठीक है, जब मैं ए बी सी बोल रहा हूं तो ए से बी पे गया फिर सी पे निकला, यानी इस कोण की बात कर रहा था मैं, ठीक। जब मैं डी बी सी बोल रहा हूं तो डी से बी पे गया, सी पे निकला, यानी इसकी बात कर रहा हूं मैं। और जब मैं ए बी डी बोल रहा हूं तो ए से बी पे गया, डी पे निकला, नहीं इस पूरे की बात कर रहा हूं मैं। तो कहने का ये मतलब है कि जब तक अकेला था ठीक है, जब एक ही शीर्ष पे ऐसे बहुत सारे कोण दिखेंगे ना तब दिक्कत हो जाएगी। अगर आप सिर्फ एक अक्षर में नाम लिखोगे तो सामने वाला कंफ्यूज हो जाएगा। इसलिए अगर ऐसे अकेला बना हुआ है तो आप एक अक्षर में नाम लिखो चलेगा, लेकिन अगर इसके साथ कोई और भी आ जाता है, ठीक है, जो जिनका शीर्ष बी ही है, तब आपको एक अक्षर में नाम नहीं लिखना है, उससे कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी, ठीक है, इस बात को याद रखना। तो ये चीज़ समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं। अब मेन चीज़ है कि भैया कोणों के प्रकार, ठीक है ना, ये आपको क्लास सिक्स से ही सिखाया जाता है थोड़ा बहुत, ठीक है ना। पहला क्या है, न्यून कोण। न्यून कोण का मतलब है ऐसा कोण जो जीरो डिग्री से बड़ा हो, नब्बे डिग्री से छोटा हो, यानी जीरो और नब्बे के बीच में घूम रहा हो कहीं, ठीक है। क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनना। मैंने कहा जो जीरो डिग्री से बड़ा है, एक्स मान लो ये कोण है, ठीक है ना, क्या है, एक्स कोण है, ठीक है, एक्स की तरफ ये चोंच खुली हुई है, मतलब एक्स बड़ा है जीरो से, और यहाँ पे एक्स की तरफ चोंच आ गई, मतलब एक्स छोटा है नब्बे से, ठीक है। तो एक्स जो है यानी जो कोण है, अगर वो जीरो से बड़ा है, नब्बे से छोटा है, तो उसका नाम होता है न्यून कोण, ठीक है, न्यून कोण समझ में आ गया। और अगर जो ये कोण है ये नब्बे के बराबर आ जाए, नब्बे के बराबर, ना नब्बे से कम ना नब्बे से ज्यादा, तब हम बोलते हैं कि ये समकोण है, ठीक है। समकोण का एक निशान होता है, आप याद रखना ऐसे, ठीक है। बाकी जगह पे आप ऐसा गोल सा निशान बनाते हो, लेकिन अगर आपको नब्बे बनाना है, ठीक है, तो आप दोनों बना सकते हो। अगर आपको नब्बे लिखना नहीं है तो ऐसे चौकोर बना दो, ठीक है, और अगर नब्बे लिखना है तो आप ऐसा गोल बनाओ फिर नब्बे लिख दो, दोनों चलेगा। लेकिन अगर आपने कुछ नहीं भी लिखा है और आपने ऐसे चौकोर निशान बना दिया, इसका मतलब वो कोण नब्बे का ही है, इस बात को भी आप याद रखना। अगला क्या है, अधिक कोण। अधिक कोण का मतलब जो नब्बे डिग्री से बड़ा हो, एक सौ अस्सी डिग्री से छोटा हो, यानी नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच में घूमता हो, इसको हम बोलते हैं अधिक कोण। उसके बाद आता है ऋजु कोण, ठीक है। ऋजु कोण का मतलब जो एक सौ अस्सी के ही बराबर हो, सरल रेखा पे बना हो, मतलब ये सीधी रेखा होगी, ये पूरा आधा सर्कल बन जाएगा, आधा वृत्त बन जाएगा, ठीक है। ऐसे कोण को हम बोलेंगे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण है। यही चीज आप आगे भी पढ़ोगे कि एक रेखा, एक सीधी रेखा पे बना कोण कितने का होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का होता है, ठीक है। इसीलिए बहुत बार इसे सरल कोण भी बोला जाता है, क्योंकि ये सरल रेखा पे बना होता है, ठीक। अगला क्या है, प्रतिवर्ती कोण। प्रतिवर्ती कोण का मतलब है जो एक सौ अस्सी डिग्री से बड़ा होगा और तीन सौ साठ डिग्री से छोटा होगा। यहाँ पे कौन सा प्रतिवर्ती है, बाहर वाला, ये वाला, ठीक है ना, अंदर वाला तो छोटा सा कोण है वो नहीं, ठीक है, ये बाहर वाला क्या है, एक सौ अस्सी डिग्री से बड़ा है और तीन सौ साठ डिग्री से छोटा है, इसे क्या बोलते हैं, प्रतिवर्ती कोण। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए आगे चलते हैं। अब आसन्न कोण पहचान में आने चाहिए, क्योंकि प्रश्न में बहुत बार आपको ये शब्द सुनने को मिलेगा कि ये तो आसन्न कोण थे या हैं, ठीक है ना। तो आसन्न कोण का क्या मतलब होता है, देखो जरा ध्यान से।
आसन्न कोण दो चिपके हुए कोण होते हैं, दो साथ साथ में चिपके होंगे। पहचान क्या है? पहचान है कि उनके बीच में एक ऐसी भुजा होगी जो दोनों ही कोणों में आ रही होगी, यानी उभयनिष्ठ भुजा होगी। जैसे जैसे कि अगर मैं बात करूं इस कोण की, तो इसमें भी देखो ये वाली भुजा आ गई, ठीक है। और अगर मैं बात करूं इस कोण की, तो इसमें भी देखो ये भुजा आ गई, है ना। तो कहने का मतलब है ये वाला कोण और ये वाला कोण आसन्न कोण है। एक और चीज दोनों में कॉमन होगी, उभयनिष्ठ होगी, क्या? शीर्ष, ठीक है। अगर आप देखो तो ये जो शीर्ष है, ठीक है, ये दोनों ही कोणों में आ रहा है, है ना। अगर आप बात करो इसकी तब भी ये शीर्ष बी इसमें आया, अगर आप बात करो इसकी तब भी ये शीर्ष बी इसमें आया। यानी आसन्न कोण वो कोण होते हैं, ठीक है, जिनमें एक भुजा उभयनिष्ठ हो और शीर्ष भी उनका एक ही जगह पे हो, एक ही उभयनिष्ठ हो, ठीक है। ऐसे कोणों को हम बोलेंगे आसन्न कोण। मतलब आसन्न कोण का अगर यहाँ नाम बताऊं तो कौन कौन से हैं? सी से गए, बी पे निकले, डी पे चले गए, यानी कि सी बी डी, यानी कोण सी बी डी, ठीक है। और कौन सा? ए बी डी, यानी कोण A B D, C B D और ए बी डी, क्या है ये? ये आसन्न कोण है, ठीक है। ए बी डी को आप डी बी ए भी बोल सकते हो, याद रखना, ठीक है। इस तरह से सी बी डी को आप डी बी सी भी बोल सकते हो, ये भी याद रखना, ठीक है, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब आगे बात करते हैं रैखिक युग्म की। रैखिक युग्म क्या होता है? देखो, आपने मान लो एक रेखा बनाई, अब इस रेखा पे, ठीक है, कहीं भी एक किरण खींच दी, तो ये वाला कोण और ये वाला कोण क्या है? रैखिक युग्म है। रैखिक का मतलब रेखा से रिलेटेड है ये, युग्म का मतलब जोड़ा, ठीक है ना। तो मतलब ये जो कोणों का जोड़ा है, ये वाला कोण और ये वाला कोण, ये रेखा पे बने हुए हैं, इसलिए इनको हम बोलते हैं रैखिक युग्म, ठीक है। खास बात क्या होती है कि रैखिक युग्म, ठीक है, को जोड़ के 180 डिग्री आता है। यानी कि अगर मैं बोलूँ कि ये वाला कोण x डिग्री का था और ये वाला कोण y डिग्री का है, तो x और y जोड़ के 180 डिग्री आएगा। क्यों आएगा आप ऐसे समझ सकते हो। अभी हमने देखा था सीधी रेखा पे बना कोण 180 डिग्री का होता है, यानी ये है तो 180 का ही। अगर आप ऐसे टुकड़ा भी कर दोगे तो फिर से ये टुकड़ा और ये टुकड़ा जोड़ के तो वापस से 180 बनना है ना, ठीक। तो ये हो गया रैखिक युग्म। एक और खास बात आप यहाँ पे नोट कर सकते हो कि जो ये रैखिक युग्म है, ये जो पीछे हमने आसन्न कोण पढ़े हैं ना, उसका ही एक प्रकार है। कैसे? देखो भाई, ये रैखिक युग्म आसन्न कोण कैसे हैं, क्योंकि अगर आप इस कोण की बात करोगे तब भी ये वाली भुजा आएगी इसमें, और अगर आप इस कोण की बात करोगे तब भी ये भुजा आएगी, यानी कि ये भुजा तो उभयनिष्ठ है, यानी एक भुजा उभयनिष्ठ मिल रही है आपको, ठीक है। इसके अलावा ये जो शीर्ष है ये इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, यानी ये शीर्ष भी उभयनिष्ठ है, तो मतलब ये भी आसन्न कोणों का ही एक प्रकार है। खास बात क्या है कि यहाँ पर एक सीधी रेखा बन रही है, ठीक है। तो आप याद रखना, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन में, आप याद रखना कि जब भी ऐसे सीधी रेखा हो और ऐसा कोई किरण हो बीच में, तो ये और ये रैखिक युग्म होते हैं, जोड़ के 180 डिग्री आता है। पहचान क्या है कि यहाँ से उठाओ यहाँ तक तो एक आधा वृत्त बन जाएगा, ठीक ठीक है। ये तो बात हुई रैखिक युग्म की। अब मान लो अगर आपके पास ऐसे कोई रेखा हो और उस पर ऐसे एक से ज़्यादा किरण में खींच दूं, तो ये मान लो x है, ये मान लो y है, ये मान लो z है, तो यहाँ पे x प्लस में y प्लस में z बराबर 180 ही होगा। क्यों? क्योंकि ये पूरा है तो 180 ही ना। भले यहाँ पे हम इसको रैखिक युग्म नहीं बोलेंगे, इसको हम यहाँ पे रैखिक युग्म नहीं बोलेंगे क्योंकि युग्म का मतलब होता है जोड़ा, लेकिन यहाँ पे तो एक दो तीन आ गया, बट ये रेखा पर बने हुए कोण हैं इसलिए होंगे 180, भले वहां पे हम रैखिक युग्म ना बोलें, ठीक है, क्योंकि युग्म बोल देंगे तो जोड़ा हो जाएगा, जोड़े में दो ही चीजें हो सकती हैं, यहाँ तो तीन है या हो सकता है चार भी हो, मतलब कितने भी टुकड़े कर लो, ठीक है, ऐसे एक दो तीन, ठीक है, इधर भी कर लो, तो ये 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 सब मिला के तो 180 ही बनाएंगे, भले वहां पे हम रैखिक युग्म ना बोलें, ठीक है, ये बात भी आप याद रखना। चलो खैर रैखिक युग्म की बात करेंगे तो दो ही लोग होंगे, याद रखना। आगे चलते हैं, ठीक है। अगला, अब अगला अपने पास क्या है, शीर्षाभिमुख कोण। क्या होते हैं शीर्षाभिमुख कोण? देखो अगर दो रेखाखंड या दो रेखाएं ऐसे काट रही हैं तो ये आमने सामने वाले हैं, इसके सामने ये, इसके सामने ये, इन कोणों को बोला जाता है शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है। मान लो ये कोण x डिग्री का है, ये y डिग्री का है, तो x और y शीर्षाभिमुख कोण है। और आपको याद रखना है शीर्षाभिमुख कोण आपस में बराबर होते हैं, मतलब अगर ये 50 डिग्री का होगा तो ये भी 50 डिग्री का होगा, ठीक है। इसी तरह से आप इस कोण की बात करो, मान लो ये W डिग्री का है, ठीक है, इस कोण की बात करो, मान लो ये Z डिग्री का है, तो W और Z भी आपस में बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण है, तो शीर्षाभिमुख कोण यानी कि आमने सामने वाले कोण आपस में बराबर होते हैं, इनकी पहचान आपको होनी चाहिए। चलिए अब प्रश्नों को शुरू करते हैं। इस वीडियो में इतना ही कॉन्सेप्ट है, बाकी जो कॉन्सेप्ट बच गए, बातें जो बच गई वो हम देखेंगे जब हम 6.2 यानी अगली वीडियो में 6.2 करेंगे, उसके बाद तीसरी वीडियो में देखेंगे, ठीक है। चलिए इसको शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो जो उदाहरण एक है एनसीईआरटी का, इसमें बोला गया है कि जो आकृति 6.9 है, जैसे कि यहाँ पे आकृति 6.9 है ये, इसमें रेखाएं PQ और RS परस्पर बिंदु O पर प्रतिच्छेद करती हैं। कौन कौन? रेखा PQ ये रही और रेखा RS ये रही, इन दोनों ने एक दूसरे को प्रतिच्छेद किया यानी काटा। कहाँ पर काटा? इस बिंदु पर। इस बिंदु का नाम क्या है? बिंदु O, ठीक है। इतनी बात हमें बताई गई। उसके बाद बोला गया है यदि कोण पी ओ आर का अनुपात कोण आर ओ क्यू के साथ बराबर है पाँच अनुपात सात के, तो सभी कोण ज्ञात कीजिए। सभी का मतलब ये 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 चारों कोण हमें ज्ञात करने हैं, ठीक है ना। देखो यहाँ पर बात करते हैं कि हमें क्या बताया गया, हमें बताया गया है कोण पी ओ आर इसका अनुपात कोण आर ओ क्यू के साथ कितना है, पाँच अनुपात सात, ठीक है। तो बहुत आसान सवाल बन गया है। कैसे बन गया देखो, पहले ये कोण लिखा है तो ये नंबर इसके लिए है, फिर ये कोण लिखा है तो ये नंबर इसके लिए है। तो आप इनको x या y में मान लेते हो जब भी आपको इस तरह का सवाल मिलता है। तो कहने का मतलब क्या है, आप लिखोगे माना, माना जो पहले क्या है कोण पी ओ आर बराबर पी ओ आर के लिए क्या पाँच एक्स मान लो, ठीक है। इसी तरह से कोण आर ओ क्यू, ठीक है ना, इसको क्या मानोगे सात एक्स मान लोगे। अब जरा एक बार देखना कि इस आकृति में ये पी ओ आर कहाँ पे है, पी से ओ पे जाओ आर पे निकलो, ठीक है। पी देखो ये रहा, पी से हम ओ पे गए आर पे निकले, यानी ये कोण पी ओ आर बोल रहे हैं लोग, और पी ओ आर को हमने कितना बोला पाँच एक्स, तो ये हो गया पाँच एक्स। फिर आर ओ क्यू को सात एक्स बोल रहे हैं अपन, ठीक है। आर ओ क्यू कहाँ पे है, आर से ओ पे गए क्यू पे निकले, इधर से गए इधर निकले, यानी ये वाला कोण आर ओ क्यू कितना एक्स बोला हमने, सात एक्स बोला, ठीक है। इसको थोड़ा मिटा देता हूँ, ठीक, वो पाँच एक्स था और ये सात एक्स है, ये कोण पाँच एक्स, ये कोण सात एक्स है, ठीक है। तो इसको तो हम आसानी से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, अभी मैंने आपसे कहा कि अगर एक रेखा है तो रेखा पे ये आधा सर्कल बन गया, तो मतलब ये दोनों रैखिक युग्म हो गए, इनको जोड़ के 180 आएगा, है ना। अभी तो हमने देखा था जैसे ये रेखा है, ठीक है, ये वाली, और ये मान लो एक इतनी, ठीक है, इसको दो टुकड़े में बांट देते तो ये वाला और ये वाला रैखिक युग्म ही तो होगा, इन दोनों को जोड़ के कितना आएगा 180 आएगा ना, सीधी सी बात है। तो मैं अभी इसका मतलब क्या हो गया कि पी ओ आर जो कोण है, ठीक है, यानी कि कोण पी ओ आर, इसमें अगर आप जोड़ दो आर ओ क्यू तो आपको मिलना चाहिए 180 डिग्री। कारण आपको लिखना होता है तो कारण में आप लिख दो ये रैखिक युग्म, यहाँ पूरी जगह नहीं है, थोड़ा नीचे लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया कि भैया ये रैखिक युग्म है, ठीक है ना, रैखिक युग्म है ये, ठीक है ना, इसकी बात कर रहा हूँ, ये रैखिक युग्म है तो जोड़ के 180 आएगा। अब पी ओ आर अपने को पता है पाँच एक्स है, आर ओ क्यू अपने को पता है सात एक्स है, और बराबर आना है 180, तो सात एक्स और पाँच एक्स, सात पाँच बारह, बारह एक्स बराबर एक सौ अस्सी, बारह जाएगा डिवाइड में, यानी एक्स बराबर एक सौ अस्सी बटे में बारह, थोड़ा ऊपर करके जगह बना लूँ, देखो ठीक है, 180 बटे में 12, ठीक है, काटोगे तो कितना 15 आ जाएगा, इसका मतलब x का मान आ गया 15 डिग्री, ठीक है ना। चाहे आप काट के देख लेना, बारह एकम बारह, अट्ठारह में से बारह एकम बारह कट गया, छः बचा, छः के आगे जीरो यानी साठ, बारह पंजे साठ, यानी काट के पंद्रह डिग्री आ गया। अब हमसे पूछा था सारे कोण बता दो, सारे कोण बता दो, तो चलो भाई सारे कोण बता देते हैं, ठीक है। इसको मिटा दे के फिगर जो है वो नीचे ले आता हूँ, ऊपर चलेगी तो दिखने रही होगी। सारे कोण बताने, अब सारे कोण कौन कौन से हैं देखो, पहला तो पी ओ आर ही है, ठीक है। अब इसको अलग कलर से लिख रहा हूँ, P O R, P O R कितना था, पाँच एक्स था, ठीक है। एक एक्स का मान कितना आया है, एक एक्स का मान आया है पंद्रह डिग्री, तो पाँच गुणा में एक्स की जगह पंद्रह कितना हो गया, पिछहत्तर डिग्री, यानी कि पी ओ आर तो पिछहत्तर आ गया, ठीक है ना। यानी कि जो पी ओ आर था यानी कि ये वाला, ये आ गया पिछहत्तर डिग्री, ठीक है। तो पी ओ आर के सामने वाला यानी ये भी शीर्षाभिमुख कोण होगा, ये भी पिछहत्तर डिग्री हो जाएगा। अभी हमने पढ़ा था कि दो रेखाएं ऐसे काटे तो ये आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, तो मतलब अगर मतलब अगर पी ओ आर पिचहत्तर डिग्री है तो इसके सामने वाला यानी कि क्यू ओ एस भी पिचहत्तर डिग्री होगा। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं क्यू ओ एस जो कोण है ये भी पी ओ आर के ही बराबर है। रीजन क्या लिखोगे, शीर्षाभिमुख कोण है ये, शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है। तो यहां से क्यू ओ एस कितना हो गया, पी ओ आर के बराबर, जो क्या है पिछहत्तर डिग्री, तो मतलब ये पिछहत्तर ये भी पिछहत्तर, ठीक। इसके बाद देखो फिर से जगह नहीं है तो इसको थोड़ा ऊपर करता हूं मैं, ठीक है, इसको थोड़ा नीचे लेके आता हूं, ठीक है। इसके बाद अपने पास क्या था, आर ओ क्यू, ठीक है। आर ओ क्यू कितना था, आर ओ क्यू था सात एक्स, अभी हमने देखा था ये आर ओ क्यू कितना था, ठीक है ना, यहाँ पे हमने सात एक्स लिखा था, तो सात गुणा में एक्स का मान है पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो मतलब ये एक सौ पाँच डिग्री आ गया। तो आर ओ क्यू कितना आ गया, एक सौ पाँच डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो आर ओ क्यू एक सौ पाँच डिग्री है, उसी तरह से इसके सामने वाला यानी ये भी कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच डिग्री हो जाएगा, लिख लेना आप, है ना। पी ओ एस भी एक सौ पाँच होगा, शीर्षाभिमुख कोण है, ठीक। तो मतलब क्या कि ये भी एक सौ पाँच, ये भी एक सौ पाँच, ये कितना आया था, ये आया था पिचहत्तर, इसके सामने वाला कितना आया था पिचहत्तर, तो ये पिचहत्तर पिचहत्तर एक सौ पाँच एक सौ पाँच, ठीक है, हो गया। अगला सवाल देखो जरा, अब देखो जो उदाहरण दो है इसमें बोला गया आकृति छः दशमलव एक शून्य में, यानी इस आकृति में किरण ओ एस रेखा पी ओ क्यू पर खड़ी है, ठीक है। देखो किरण ओ एस दिख रही है आपको, ये रही, रेखा पी ओ क्यू दिख रही है आपको, ये रही, ठीक है, तो इस रेखा पे खड़ी है, ठीक बात है। आगे क्या है, किरण ओ आर और ओ टी क्रमशः कोण पी ओ एस और कोण एस ओ क्यू के समद्विभाजक हैं। क्रमशः का क्या मतलब हुआ समझना जरूरी है। मतलब जो पहला ओ आर है वो पी ओ एस का समद्विभाजक है और जो दूसरा ओ टी है ये एस ओ क्यू का समद्विभाजक है। समद्विभाजक क्या होता है, जो बराबर बराबर यानी समान दो टुकड़ों में भाग दे दे, यानी टुकड़े कर दे, दो बांट दे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ओ आर है ये पी ओ एस को दो समान भागों में बांट देता है। पी ओ एस कहाँ है, देखो ये रहा पी ओ एस, यानी ये टुकड़ा, ठीक, और इसको ओ आर ने दो समान टुकड़ों में बांट दिया, यानी कि ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर हो गया, ये मतलब हुआ। दूसरी बात क्या कह रहा है कि जो ओ टी है वो एस ओ क्यू का समद्विभाजक है। ओ टी कहाँ है, ये रहा, एस ओ क्यू कहाँ है, ये रहा, ठीक है ना, ये पूरा, यानी कि ये टुकड़ा इस टुकड़े के बराबर है। हालांकि फिगर में दिया भी हुआ है, है ना, इस पे एक एक कट लगे मतलब ये दोनों बराबर, इस पे दो दो कट लगे मतलब ये दोनों बराबर, ठीक। हमसे बताया क्या गया है कि पी ओ एस एक्स है, ठीक है, जो पी ओ एस है कोण पी ओ एस ये बराबर है एक्स के, और पूछा गया क्या है, आर ओ टी ज्ञात कीजिए, ठीक है ना, अपने को बताना है कोण आर ओ टी है कितना। जब कुछ ना समझ में आए तो वहां से शुरू करो, ठीक है, जो चीज़ें पूछ रहा है उसमें क्या क्या आ रहा है। देखो एक बार आर ओ टी है कहाँ पे, आर ओ टी, आर से ओ पे जाना है, टी पे निकलना है, यानी कि ये पूरा, ये पूरा कोण कितना होगा ये हमसे पूछा है। कैसे निकाल सकते हो, देखो मैं आपको सिर्फ सवाल नहीं सिखा रहा हूँ, सोचने का तरीका बता रहा हूँ कि हमें कैसे पता लग रहा है हम क्या करें अगला स्टेप, है ना, रटना नहीं है कुछ। तो ये चीज़ पूछी है तो यार इसमें रटना क्या है, तो साफ साफ दिख रहा है कि ये कोण पूछा है, ये कोण दो छोटे छोटे कोणों से मिलके बना है। कौन कौन से, एक ये वाला और एक ये वाला। अगर मैं इन दोनों को निकाल लूँ तो पूरा आर ओ टी निकल जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, इस छोटे वाले का नाम क्या है, देखो आर ओ एस, ठीक है, और इस छोटे वाले का नाम क्या है, एस ओ टी। तो मतलब अगर मैं आर ओ एस ये वाला कोण प्लस एस ओ टी ये वाला कोण निकाल लूँ, दोनों को जोड़ दूँ तो मुझे आर ओ टी मिल जाएगा। फिर से समझो जिसको समझ में ना आया हो, मुझे निकालना था आर ओ टी। मैंने क्या किया, मैंने देखा इस वाले छोटे कोण को निकाल लूँ, इस वाले छोटे कोण को निकाल के दोनों को जोड़ दूँ, पूरा मिल जाएगा। चलो ठीक है भाई, ये तो इतना तो दिमाग काम करेगा, सबका करेगा, ठीक है। अब हम निकालें कैसे, है ना, देखो आर ओ एस निकालना तो बहुत आसान है, ठीक है ना, इसको समीकरण एक बोल के ही भी छोड़ दो, अभी हम इसकी बात नहीं करेंगे, अभी हम सिर्फ इतने की बात करेंगे ना, आर ओ एस की। चलो आर ओ एस कितना होगा, आर ओ एस कितना होगा, ये तो बहुत आसान है बताना। कैसे भैया, आर ओ एस देखो जरा, आर ओ एस इतना ही तो है सिर्फ, ठीक है। ये पूरा एक्स था, ये पूरा क्या था, एक्स, तो ये एक्स का आधा ही तो है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि पूरे कोण को ये समद्विभाजित करता है ना, तो आधा ही x by two, x by two ये, तो हम बोलेंगे आर ओ एस तो सीधा सीधा पी ओ एस जो कोण था उसका आधा है, पी ओ एस का आधा है। और पी ओ एस कितना था, एक्स था, एक्स का आधा है। यहाँ पे देखो पी ओ एक्स एक्स बताया गया पी ओ एस, तो एक्स का आधा हो गया, ठीक है। आपको अगर समझ में ना आ रहा हो, वैसे तो आ रहा होगा, तो ये समझ लो एक्स का आधा ये और एक्स का आधा ये, दोनों को जोड़ोगे वापस पूरा एक्स बन जाएगा, ठीक है। आधा क्यों है, ठीक है, अगर आपको कारण लिखना हो तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि जो ओ आर है, ओ आर कोण पी ओ एस को, पी ओ एस को सम द्वि, पूरा लिख लेना, भाजित करता है, मैंने लिख लिया, जगह नहीं है, ठीक है। आप यहाँ लिखोगे ओ आर पी ओ एस को समद्विभाजित करता है, ठीक है ना, समद्विभाजित करता है, आप लिख सकते हो यार इतना तो, ठीक। अब आगे आ जाओ, अब आगे आ जाओ, अपने को आर ओ एस पता लग गया ना भाई, अब एस ओ टी पता लग जाए अगर, तो इन दोनों को जोड़ के ये मिल जाएगा। एस ओ टी कैसे पता लगाएंगे, ये सोचने वाली बात है, जरा देखो एक बार, कुछ भी रटना नहीं है। एस ओ टी इतना अपने को पता लगाना है, और अपने को पता है यार कि ये टुकड़ा इस टुकड़े का बराबर है, यानी कि अगर मैं ये पूरा पता लगा लूं, ये पूरा, तो इस पूरे का आधा ही तो है ये, है ना, इस पूरे का आधा ही तो है ये, तो ठीक है, पूरा पता लगाना आसान है। कैसे पूरा पता लगाना इसलिए आसान है क्योंकि एस ओ क्यू ये कोण, पूरे की बात कर रहा हूँ, ये कोण प्लस में पी ओ एस ये कोण, ये दोनों तो मिलके भैया रैखिक युग्म बना रहे हैं ना, बीच वाली लाइन वाइन भूल जाओ, ठीक है। बस जो मैंने लाल से दिखाया उसको याद रखो, ये वाला कोण और ये लाल से बड़ा वाला कोण, ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, रैखिक युग्म, ठीक है ना। ये तो एक रेखा है, उस पे जोड़ा है ये, एक ये कोण एक ये कोण, तो दोनों मिलके 180 होंगे, हो गया काम, ठीक है। यानी कि एस ओ क्यू कोण एस ओ क्यू जमा में कोण पी ओ एस, ठीक है ना, एस ओ क्यू और पी ओ एस दोनों मिलके आएंगे 180 डिग्री, कारण आएगा रैखिक युग्म। आप अगर ध्यान से देख रहे हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि समझ में ना आए, और अगर ध्यान से नहीं देख रहे हो तो भाई कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। चलो ठीक है, आप देखो एस ओ क्यू ये तो अपने को निकालना ही है, तो एस ओ क्यू की जगह तो एस ओ क्यू रहने दो, पी ओ एस अपने को पता है एक्स है, ये रहा, ठीक है, बराबर में 180 है, तो यानी कि एस ओ क्यू एक सौ अस्सी माइनस एक्स आ गया, ठीक है। एस ओ क्यू तो पता लग गया एक सौ अस्सी माइनस एक्स, लेकिन अपने को पूरा एस ओ क्यू चाहिए नहीं, ठीक है ना। अपने को कितना चाहिए, अपने को तो इस एस ओ क्यू का आधा चाहिए, क्या ये वाला, यानी कि एस ओ टी। तो हम बोलेंगे यहाँ से, हम बोलेंगे यहाँ से कि भाई अपने को चाहिए एस ओ टी, जो कि है कोण एस ओ क्यू का आधा आधा, ठीक है। तो इसका आधा करो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस एक्स का आधा, ठीक है ना। देखो मैंने क्या किया है, मैंने एस ओ क्यू की जगह ये वैल्यू रख दी, एस ओ क्यू की जगह एक सौ अस्सी माइनस एक्स रख दिया, ठीक है। तो देखो एक सौ अस्सी को दो से भाग करोगे नब्बे आएगा, एक्स को दो से भाग करोगे नब्बे बटे दो, मतलब दोनों को अलग अलग लिख दिया, एक सौ अस्सी दो बटे दो अलग लिख दिया, एक्स बटे दो अलग लिख दिया, एक सौ अस्सी बटे दो नब्बे बन गया, एक्स बटे दो एक्स बटे दो ही रहेगा। क्या है एस ओ टी। अब शुरुआत में आ जाओ समीकरण एक, ये जो समीकरण थी मैं उतार रहा हूँ, ठीक है ना। ये समीकरण क्या थी देखो, आर ओ टी, ठीक है, कोण आर ओ टी जो हमें निकालना था किस किस के बराबर था, कोण आर ओ एस के बराबर था प्लस में एस ओ टी के बराबर था, ठीक है। तो यहाँ से आर ओ एस कितना आया था, देखो आर ओ एस आया था एक्स का आधा, और एस ओ टी कितना आया है, एस ओ टी आया है नब्बे माइनस एक्स बटे दो, यानी कि नब्बे माइनस एक्स बटे में दो, एक्स बटे दो माइनस एक्स बटे दो खत्म हो गया, कितना बचा नब्बे, ठीक है। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि जो कोण आर ओ टी बचा वो कितना बचा नब्बे। हालांकि इतना लेंथी करने की जरूरत नहीं थी, फिगर से हम करते डायरेक्ट भी आता, ठीक है, बट कोई दिक्कत नहीं है, आपको तरीका से करना होता है, सारी चीज़ करके दिखानी होती है, तो ये हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगले तो आप देखो इस तीसरे उदाहरण में बोला गया आकृति छः दशमलव एक एक में O P, O Q, O R और ओ एस चार किरणें हैं। तो ठीक है भाई, ओ पी पहली किरण, ओ क्यू दूसरी किरण, ओ आर तीसरी किरण, ओ एस चौथी किरण, ये चार किरणें हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद बोला गया सिद्ध कीजिए कि ये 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 और ये ये चार कोणों को जोड़ के 360 आता है, मतलब ये वाला कोण, ये वाला कोण, ये वाला कोण, ये वाला कोण, चारों को जोड़े तो 360 आता है, ठीक है। तो हम इसको कैसे सिद्ध कर सकते हैं, ध्यान से देखो, ठीक है। पहले जो हमें सिद्ध करना है वो लिखना होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ सिद्ध करना है, ठीक है। मैंने क्या लिखा, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है हमें, सिद्ध करना है कि कोण पी ओ क्यू प्लस कोण क्यू ओ आर प्लस कोण एस ओ आर प्लस कोण पी ओ एस बराबर आना चाहिए 360 डिग्री के। ठीक है, कैसे करेंगे देखो, इसके लिए हमें एक रचना करनी पड़ेगी। क्या क्यू ओ को इस तरह बढ़ा दिया, कहाँ तक, मान लो एम तक। अब आप में से बहुत से बच्चों के दिमाग में एक चीज़ आई होगी, कैसे पता लगा कि बढ़ाना ही है और किसको बढ़ाना है, तो ये कैसे पता लगता है, एक्सपीरियंस से। ठीक है ना, हर एक चीज़ का लॉजिक होता है। मैं भी बताता हूँ कि मेरे दिमाग में कैसे आया। ठीक है, पहले मैं लिख लूँ फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपके दिमाग में ये चीज़ आएगी। ठीक है, रचना, रचना क्या किया मैंने, क्यू ओ को एम तक बढ़ाया। मैं भी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कैसे पता लगा। ठीक है, देखो एक और चीज़ उससे पहले ध्यान रखना कि यहाँ पे आप क्यू से क्यू से ओ की तरफ बढ़ा रहे हो, है ना, क्यू से ओ की तरफ बढ़ा रहे हो तो आप क्यू ओ ही लिखोगे, आप इसको ओ क्यू मत लिखना। ओ क्यू तब लिखते जब ओ से क्यू की तरफ बढ़ाते, ओ से क्यू की तरफ मतलब आगे बढ़ाते, ऐसा तो नहीं किया, क्यू से ओ की तरफ आए हैं, है ना, तो क्यू ओ लिखेंगे, याद रखना। चलो अपने मुद्दे पे आते हैं अब कि रचना ही करनी है, यही करनी है, कैसे पता लगा। देखो अगर मैं रचना ना करूं, अगर मैं रचना ना करूं तब अभी मुझे कोई ऐसा नियम नहीं नज़र आ रहा जो मैंने अभी आपको पढ़ाया कि मैं वो नियम लगा पाऊँ, है ना, कुछ भी ऐसा नज़र नहीं आ रहा। लेकिन मेरे दिमाग में एक बात आई कि अगर मुझे कहीं से सीधी रेखा मिल जाए, जैसे यहाँ से इसी सीध में बढ़ा रहा हूँ तो ये सीधी रेखा है, अगर मुझे सीधी रेखा मिल जाए तो ये वाला कोण ये वाला कोण मिलके 180 बनेगा, रैखिक युग्म है, और ये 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 तीनों मिलके भी देखो आधा सर्कल बना रहे हैं, यानी ये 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 भी 180 बनेगा, 180 ऊपर 180 नीचे 360 हो जाएगा। तो इस तरह से मेरे दिमाग में आया है ना, थोड़ा दिमाग आपका चलना चाहिए, कुछ भी रटने वाली चीज़ नहीं है, सबका लॉजिक है, जो भी चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं सबका कुछ ना कुछ लॉजिक होगा। और ये जो लॉजिक्स हैं आपके दिमाग में फटाफट कैसे आएंगे, जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, जैसे जैसे आप अलग अलग क्वेश्चंस करोगे, आपको खुद आइडिया लगता जाएगा कि कब क्या करना चाहिए। ठीक है, चलिए अब इसके बाद सवाल को थोड़ा और आसान बनाने के लिए, जल्दी हो जाए इसके लिए आप क्या करो, देखो अब ये इस कोण का नाम मैं लिखूंगा, पूरा नाम लिखना पड़ेगा, पी ओ क्यू वगैरह वगैरह। अगर मैं इस चीज़ से बचना चाहता हूँ कि मुझे लास्ट में इकट्ठे बस लिखना पड़े, तो मैं क्या करूँगा, मैं इनका खुद से नाम दे दूंगा। जैसे मैंने इसको एक्स बोल दिया, ठीक है, इसको वाई बोल दिया, ठीक है, इसको जेड बोल दिया, इसको ए बोल दिया, इसको बी बोल दिया, ठीक है। ये चीज़ आप कर सकते हो ताकि आपको बड़े बड़े नाम इनके ना लिखने पड़े, ठीक है ना। अब एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप ऐसा करते हो तो आपको फिगर में लिखना होता है किसको आपने एक्स बोला, किसको ए बोला, किसको बी बोला। क्यों लिखना होता है? क्योंकि भैया जब टीचर चेक करेगा आपका पेपर तो उसे कैसे पता लगेगा कि आप किसको एक्स बोल रहे हो, किसको वाई बोल रहे हो, ठीक है ना। तो आपको यहाँ दिखाना होगा ताकि ये देख के आप ये आकृति भी बनाओगे, ताकि ये देख के आपका जो अध्यापक है उसको पता लग जाए कि हाँ बच्चे ने इसको एक्स बोला, इसको ए बोला, इसको बी बोला, है ना। तो चलो अब हम क्या कर सकते हैं, देखो अब हम बोल सकते हैं कि x जमा वाई तो एक सौ अस्सी है, ठीक है, अलग कलर ले लेता हूँ, ये रहा, ठीक है, x जमा वाई बराबर एक सौ अस्सी है, क्यों है, रैखिक युग्म है, ठीक है ना। अब यही नियम लगाने के लिए तो मैंने रचना करी। रैखिक युग्म कैसे हो तो समझ में आ ही रहा होगा यार आपको, है ना। ये सीधी रेखा है तो ये वाला और ये वाला मिलके एक सौ अस्सी होंगे, ठीक है। और नीचे क्या है, z प्लस में a प्लस में b, ये भी एक सौ अस्सी है। बट यहाँ पे रैखिक युग्म ना लिख के हम क्या लिखेंगे, सीधी रेखा पे बने कोण, ठीक है, सीधी बोलो सरल बोलो, सरल रेखा पर बने कोण या कोणों का समूह, ठीक है। क्या मतलब है, देखो बात तो वही है यार, इन तीनों को जोड़ के भी एक सौ अस्सी आएगा, बट हम युग्म नहीं बोल सकते क्योंकि ये तीन लोग हैं ना। फिर से वही चीज़ समझाई थी शुरू में मैंने कि भैया युग्म का मतलब होता है जोड़ा, तो जब दो लोग हैं सीधी रेखा पे तो युग्म बोल सकते हो, लेकिन यहाँ पर दो लोग नहीं है तो सिंपल बोलो सरल रेखा पे यानी सीधी रेखा पे बने हुए कोणों का समूह है, तो उनको जोड़ के भी चाहे तीन हो चाहे पचास हो, अगर ये सीधी रेखा पे एक तरफ बने हुए हैं तो जोड़ के एक सौ अस्सी ही आएगा, ठीक। अब हमारा फायदा क्या होगा, ध्यान से देखो, जो हमें सिद्ध करना है इसमें इस तरफ क्या आ रहा है तीन सौ साठ, तो अगर मैं इस तरफ वाली इस तरफ वाली चीज़ें जोड़ता हूँ तो कितना आता है एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ। तो यहाँ से हमारे दिमाग में फटाक से आइडिया आता है कि यार इसको अगर मैं समीकरण एक बोलूँ, जगह नहीं तो टेढ़ी लाइन लिख रहा हूँ, इसको अगर मैं समीकरण दो बोलूँ और एक व दो को जोड़ दूँ तो मिल जाएगा तीन सौ साठ इस तरफ, उस तरफ जो मिलेगा कहीं ना कहीं से वो चीज़ बन जानी चाहिए, क्योंकि अगर एक तरफ तीन सौ साठ सही आ रहा है तो दूसरी तरफ भी चीज़ें सही आनी चाहिए। चलो जोड़ के देखते हैं, इधर है क्या, x प्लस में y प्लस में z प्लस में a प्लस में b, ये वाला ये वाला जोड़ दिया, बराबर में क्या जुड़ेगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, ठीक। अब देखो जो हमें चाहिए था हम लेके आएंगे वापस उसे, अपने को एक्स वाई जेड में आंसर नहीं देना था, अपने को इसमें आंसर देना था। तो देखते हैं जरा कहाँ से क्या नाम बन रहा है। एक्स देखो ये रहा, यानी कि जो एक्स है वही तो पी ओ क्यू है, जो ये पी ओ क्यू है इसी को तो हमने एक्स बोला था, ठीक है ना। फिर से अलग कलर से दिखाता हूँ, ये जो पी ओ क्यू है इसी को तो हम एक्स बोल रहे हैं। तो जहाँ पे एक्स लिखा है, एक्स की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, कोण पी ओ क्यू प्लस, ठीक है। इसके बाद क्या देखो वाई और जेड है, तो वाई और जेड देखो, अगर मैं ये वाई और ये जेड मिला दूँ, वाई और ये जेड मिला दूँ तो पूरा कोण बन जाएगा जो कि है पी ओ एस। तो यानी वाई और जेड मिला के, ठीक है, वाई और जेड मिला के क्या आया, कोण पी ओ एस प्लस में ए और बी है। ए में क्या है देखो, ये रहा ए, क्या है ये एस ओ आर या आर ओ एस, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। बी की जगह क्या है, ये रहा बी, क्यू ओ आर, बराबर एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ। जिसको समझ में ना आया फिर से देख लो, पी ओ क्यू तो सीधा सीधा एक्स के बदले आ गया, वाई और जेड मिला के पी ओ एस बन गया, ठीक है, यहाँ पर ए और बी मिला के ये दोनों बन गए, ठीक है ना, ए बी, ठीक, और यही चीज़ हमें सिद्ध करनी थी, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सवाल समझ में आए होंगे। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी ही मिलेंगे हम प्रश्नावली 6.1 के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।